अलो फ्रेंड्स वेल्कम डू एसे छ्वेशन वर्ल्ड आज मैं आपको दो रूंगों का बहुत ही खुबसूरत डिजाइन सिखाने वाली हूँ तो चलिए इसको बनाना हम स्टार्ट करते हैं इसको बनाने के लिए आपने रखने हैं इवन नंबर में फंदे जैसे दो चार छ स्टार्ट जैसे इस तरह से फंदे रखने हैं तो मैंने यह एकाँपर लगाये हैं 8 श्टिचना आठ चंडी में ढाले हैं तो चलिए अब इसको बनाना स्टार्ट करते हैं डिजाइन हम रॉंसे physics ठार्ट करेंगे तो देखिए यह हमारी रॉवन है रॉंग स्टे सेम कलर से हम बनाएंगे पहली row wrong side से देखिए क्या करेंगे पहला फंदा सीधा उतारा उल्टी तरफ है row 1 और ये पूरी row देखिए हम सीधी बनाएंगे row 1 wrong side है बट ये पूरी row हम बनाएंगे सीधी तो इस तरह से आप इस row को complete कर लीजिए अब बजाएए रो 2 पर right side से दूसरी रो सीधी दरब से तो दूसरी रो सीधी दरब से देखे क्या करेंगे यहां पर हम धागा चेंज करेंगे मैं यहां पर लगा रही हूँ दूसरे कलर का धागा yellow कलर का धागा मैं यहाँ पर लगा रही हूँ और उसे देखिए पहला फंदा हमने सीधा बना लिया इस तरह से मैं धागे को आगे ले जाओंगी ताकि हमारा फिर ये फंदा को लेना इसलिए मैं इस तरह से आगे कर दूँगी इसको अब देखिए यहाँ से हम डिजाइन को स्टार्ट करेंगे अब देखिए जो आगे वाला फंदा है उसके नीचे जो होल दिख रहा है वहाँ पर हम सलाई को डालेंगे और यहाँ से एक फंदा निकालेंगे फिर एक फंदा ऐसे ही सीधा बनाएंगे अब यही दो फंदे देखिए हम रिपीट करते जाएंगे यह देखिए एक जो फंदा है उसके नीचे देखिए इससे नीचे हम बनाएंगे और एक फंदा ऐसे ही सीधा बनाएंगे फंदे के नीचे में से बनाएंगे और एक फंदा ऐसे ही सीधा बनाएंगे यह पूरी रो आपने इसी तरह से करनी है लास में देखे एक फंदा बचेगा इसको आपने ऐसे ही सीधा बना लेना है अब आजाईए रो 3 पर रॉंग साइड से थर्ड रो उल्टी तरफ से तो पहला फंदा तो उल्टा उता रहेंगे बाकि ये रो पूरी हम सीधी बनाएंगे इस रो को भी हमने सीधा बना करेके कम्प्लीट करना है अब बजाईए रो 4 पर सीधी तरफ से 4th रो रो 4 राइट साइड से अब देखें यहाँ पर हम क्या करेंगे धागा चेंज करेंगे यहाँ पर मैं ग्रीन कलर का धागा लगाऊंगी पहला फंदा सीधा उतारा अब आगे वाला फंदा भी यहाँ पर सीधा बना लेंगे अब यहाँ से देखें फिर से हम रो 2 रिपीट करेंगे तो देखें जो फंदा दिख रहा है उसके नीचे में से स्लाइक को डाले यहाँ से एक फंदा निकाला और एक फंदा हम ऐसे ही सीधा बनाएंगे एक फंदे के नीचे में से फंदा बनाएंगे और आगे वाला फंदा ऐसे ही सीधा बनाएंगे तो पूरी रो आपने इसी तरह से ही complete करनी है ये, last में एक फंदा बचे का देखिए इसको भी आपने सीधा बना लेना है, ये देखिए, अब चार रो बनाने के बाद हमारा design भी यहाँ पर over हो जाता है, ये design मैं पहले आपको single color में बता चुकी हूँ, अब मैंने इस वीडिय मैं आपको double color में बताया है ये, तो जैसे जैसे आप इस design को बनाती जाओगे, design आपका कुछी इस तरह से बनता जाएगा, design बहुत ही प्यारा बनता है ये भी, तो आप बनाकर के जूरू देखिएगा इस design को, तो row 1 से लिए के row 4 तकी आपनी continue करना है जितना भी आप design डाल जाते हो, thanks for watching मिलते हैं next video में किसी और knitting tutorial के साथ, तब तक के लिए bye bye